दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, ये हमारा ethics का यूनिट वन अभी फ़िलहाल हमारी चल रही है और इसमें हम जो है आज Class-3 को अच्छे से देखेंगे। देखिए, अभी तक मैंने ना लेक्चर वन और साथ में मैंने लेक्चर नंबर टू को ठीक ठाक पढ़ाया। इसमें मैंने क्या किया, बेसिक्स को थोड़ा सा अच्छे से कवर किया। आज भी एक थोड़ा सा लेक्चर बेसिक्स को कवर करेंगे, फिर इसके बाद हम थोड़ा एडवांस की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि लेक्चर वन में हमें पहले नीतिशास्त्र को समझना, साथ में नैतिकता को समझना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप ये दोनों टॉपिक्स को अच्छे से नहीं समझ रहे हो तो उसका मतलब ये है कि मान के चलिएगा कि फिर आपके जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं वो आपके कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाएंगे। अगर मैं एक सीधा सीधी अगर मैं बात करूं, मैं आपको ये भी बताने की अगर मैं कोशिश करूं कि क्यों बेसिक्स इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप जैसे UPSC का क्वेश्चन अगर आप देखें थोड़ा सा, एक मिनट मैं थोड़ा पेन दूसरा ले लेता हूँ। हाँ, अगर आप UPSC का चैप्टर नंबर वन को, यानी कि अगर कोई चैप्टर नंबर वन बोले या फिर यूनिट नंबर वन बोले, इसको एनालाइज करो। एनालाइज का मतलब यहाँ पे ये होता है दोस्तों कि आप दो हज़ार तेरह से लेके दो हज़ार बीस तक के प्रीवियस पेपर्स को, क्वेश्चंस को एनालाइज करो तो आपको एक ये कंक्लूजन में मिलेगा, यानी कि आपको जो निष्कर्ष मिलेगा वो ये मिलेगा कि ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं। जो ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स के जो चैप्टर के जो क्वेश्चंस, मतलब जो ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स के जो क्वेश्चंस आते हैं चैप्टर नंबर वन से, और ये जो क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों काफ़ी बेसिक्स से पूछे जाते हैं। बेसिक मतलब क्वेश्चंस की थीम बेसिक होती है, लेकिन इसको एडवांस लेवल तक पहुंचा दिया जाता है। आपसे ये नहीं पूछेगा इसके प्रकार बताइए, वो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन की नैतिकता क्या है, ये हमारे जीवन में कैसे इसको हम लागू कर सकते हैं, या फिर इसको, इसको ऐसे सिविल सर्विस के तौर पे हम कैसे इसको लागू कर सकते हैं, इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे नुकसान क्या होगा। तो इस तरह के जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जो आपको किसी नोट्स में नहीं मिलेंगे, वो आपको अपनी कॉमन अंडरस्टैंडिंग से ही, कॉमन अंडरस्टैंडिंग से ही आपको जो है सॉल्व करने होंगे। तो जिसके कारण हमारे लिए टॉपिक जो है थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि पढ़ाने को तो मैं एक लेक्चर में भी पढ़ा दूं, बट उस चीज़ का फ़ायदा नहीं है जब तक आप अपने इस बेसिक्स की तरफ आगे ना बढ़ सकें। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि देखिए क्या होता है कि मान लीजिए यार आप मेरे लेक्चर्स को क्यों देख रहे हैं, क्या किताब में नहीं है? क्या ये सारी चीज़ें जो मैं पढ़ा रहा हूँ क्या किताब में नहीं है? किताब में भी है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए ही आप मुझे देख रहे हैं कि यार चलो अरोड़ा जी कुछ बता रहे हैं तो कुछ अच्छा ही बता रहे होंगे, एक बार देख लेते हैं कितना, कितने कंसेप्शन के डाउट हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये लेक्चर्स इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पर थोड़ा कोचिंग की तरफ ना जाते हुए मैं एक एस्पिरेंट व्यू जो है आप लोगों का, मैं उसकी तरफ से आपको ज़्यादा पढ़ाने की कोशिश करूँगा।
कोचिंग का तो पैटर्न का फिक्स है कि ये है, ये है, ऐसे है, संज्ञान संज्ञान ये है, नहीं। यहाँ बिल्कुल बेसिक से जो जो बच्चे को बिल्कुल नहीं पता। एक चीज़ और, UPSC भी यही चाहता है कि आप नैतिक जो ethics है उसको सिर्फ एक बेसिक ethics की तरह पढ़ें, ना कि दर्शन शास्त्र की तरह पढ़ें, ना कि आप इसको दर्शन शास्त्र की तरह पढ़ें। जैसा कि और कोचिंग्स में होता है कि आप लोगों को वहाँ पर दर्शन शास्त्र पढ़ाई जाती है नैतिकता के तौर पे, ethics के तौर पे आपको दर्शन शास्त्र से रिलेटेड बहुत कुछ पढ़ा दिया जाता है। तो उस कंडीशन को ध्यान में रखते हुए आपने दर्शन शास्त्र नहीं पढ़ना है यहाँ पे, आपने यहाँ पे ethics पढ़नी है ताकि हमारे क्वेश्चन सॉल्व हो सके। That's it, यही करना था। तो चलिए फिर इस लेक्चर को शुरू करते हैं। देखिए, हमने लास्ट के दो वीडियो के अंदर हमने नीतिशास्त्र को थोड़ा सा समझा, डिफाइन अच्छे से किया। अब थोड़ा नैतिकता को समझते हैं। नैतिकता को, क्योंकि देखो नैतिकता को चीज़ अब यार बोलने में तो ठीक है, नैतिक है, एथिकल है, ठीक है, लेकिन एक्चुअल में ethics के पेपर में आप कैसे इसको लिख सकते हैं या फिर इसको आपको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, उस चीज़ को यहाँ पे देखते हैं। देखो, नैतिकता समाज का वह तत्व है जिसके उपस्थित में सभ्य समाज का निर्माण किया जाता है। एक चीज़ समझना, मैं पॉइंट्स यहाँ पे मैं कुछ हाईलाइट मतलब हाईलाइट्स करूँगा जिसमें यह वह तत्व है जिसके उपस्थिति में सभ्य समाज का यहाँ पे निर्माण किया जाता है। यानी कि देखिए, जो जितना नैतिक होगा, एक, एक हमें यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन ये मिली, अगर आप थोड़ा सा इस, इस, इस लाइन को थोड़ा डीप में सोचें तो आपको यहाँ पे एक चीज़ भी मिलेगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो, जैसे कि यहाँ पे ये बोला कि जितना, देखिए जो ये लाइन है वो कहती है कि सभ्य समाज का निर्माण होगा, यानी कि हमें ये पता चल गई अगर हमारे किसी के अंदर नैतिकता अगर ज़्यादा है तो वो सभ्य समाज भी अधिक होगा। सभ्य समाज का मतलब हाँ चीज़ें अच्छी होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे कि अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, जैसे कि आप हम एक अफ्रीका का एग्जांपल लेके चलते हैं, ठीक है, एक जैसे फॉर एग्जांपल हम अफ्रीका का कोई भी जिसमें अभी सिविल राइट्स है, जैसे कि बुरुंडी का एग्जांपल ले चलते हैं। बुरुंडी अफ्रीका के अंदर एक देश है, वहाँ पे सिविल वॉर मतलब की चीज़ें होती रहती हैं, मतलब कुछ भी जिनोसाइड होता रहता है, तो उस कंडीशन में वहाँ पे चोरी चकारी जो है बहुत ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे लोगों के पास अनएम्प्लॉयमेंट भी कम है, इसके कारण ये भी चीज़ें हैं। और वो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो ये केसेस जो है ज़्यादा होते हैं। तो उस कंडीशन में यहाँ पर जो होगा, ऐसे इन कंट्रियों में क्या होगा, नैतिकता जो होगी एक मायने में थोड़ी कम होगी एज कंपेयर टू अदर्स। तो कहीं ना कहीं जब नैतिकता जब कम होगी तो कहीं ना कहीं समाज में सभ्य की जगह असभ्य समाज की तरफ थोड़ा सा, मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ के लोग गलत हैं, आई रिपीट वंस अगेन, लेकिन मैं जस्ट यहाँ पे एग्जाम्पल देने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि जितनी नैतिकता किसी देश के अंदर अधिक होगी वह समाज उतना ही अधिक होगा। तो नैतिकता कैसे डेवलप होगी? या तो भाई देखो, अब सभ्य समाज नैतिकता कैसे, भाई अगर किसी देखो यहाँ पे भी थोड़े से पॉइंट्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे। अगर कोई कंट्री, मान लो कोई देश अच्छा विकास कर रहा है, अच्छा विकास कर रहा है, वहाँ पे बेरोजगारी दर बहुत कम है, वहाँ पे समृद्धि जो बोलते हैं वो ज़्यादा है, समृद्धि दर ज़्यादा है। जब ये चीज़ें होती हैं और साथ में एचडीआई भी काफ़ी ठीक ठाक है, तो ऐसी सिचुएशन से जब होती है तो उस देश में नैतिकता हमें अधिक देखने को मिलती है। इसका हालांकि कोई प्रैक्टिकल एक ऑथेंटिक एक आंसर आपको नहीं मिल सकता, मतलब एक एग्जाम्पल नहीं मिल सकता, लेकिन इस केस में अगर हम रखना चाहें तो कनाडा को रख सकते हैं, इसमें नॉर्वे को रख सकते हैं। क्यों? यहाँ का जो लिविंग स्टाइल है, यहाँ का फिनलैंड है, यूरोप की कंट्रीज, यहाँ आप देखेंगे कि ये लोग बाकायदा ये लोग अपने लॉ को फॉलो करते हैं। इंडिया में भी लॉ है, मैं ये नहीं बोलूँगा इंडिया में लॉ नहीं है, लेकिन लॉ कैसा चलता है ये आपको पता है और ये बात हमें भी पता है। ट्रैफिक सिग्नल्स का, ट्रैफिक सिग्नल से होते हैं, रेड लाइट होती है, जंप मार देना, भ्रष्टाचार, ये सारी चीज़ें, हर आदमी अपने बारे में ज़्यादा सोचना कि ठीक है यार थोड़ा सरकारी अधिकारी को पैसा दे दो और अपना काम निकलवा लो। तो ये सब चीज़ें जब होती हैं तो वहाँ पे जो लोग होते हैं इथिकली नैतिकता जो है कम हो जाती है। जैसे कि आज के समय ऑनलाइन स्कैमर चले हुए हैं, ये क्या है, ये अनइथिकली तो है ये देखा जाए तो। तो उसी के तौर पे यहाँ पे हमें एक कंक्लूजन ये मिला कि नैतिकता जिसमें, जिस समाज में नैतिकता तत्व अधिक होंगे वह ज़्यादा सब जो होगा वो सभ्य समाज की तरफ जो है आगे बढ़ता चला जाएगा। फिर नैतिकता मानव का वह मूल वस्तु है जो उसके सद्गुण को प्रदर्शित करता है। भाई सिंपल सी बात है, अगर आप अच्छे होंगे, नैतिक होंगे कि बुरा ना करना, चोरी ना करना, किसी के मतलब किसी के प्रति घृणा भावना ना रखना, ये जो भी सारी जो चीज़ें जो बिल्कुल अच्छी अच्छी हैं, तो उसमें क्या होगा, उसमें कहीं ना कहीं सद्गुणों को प्रदर्शित तो होगा उसके। भाई हाँ, हम बोलते हैं ना, हाँ ये लड़का बहुत इथिकली अच्छा है यार, ये काफ़ी अच्छा सोचता है और ये काफ़ी समाज को लेकर काफ़ी मतलब अच्छी चीज़ें सोचता है, तो डेफिनेटली वो चीज़ें क्या नाम है वो है। तो उसी कंडीशन में कहीं ना कहीं ये सद्गुण की तरफ भी जो प्रदर्शित करता है। तीसरा, उचित अनुचित विचार की संकल्पना को नैतिकता कहा जाता है। यानी कि यहां पर दो बातें, भाई नैतिकता का निर्धारण कैसे किया जाता है कि क्या क्या ये उचित है या फिर ये अनुचित है। तो जब इसकी जब हम इसके पक्ष में जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमें नैतिकता की तरफ लेके चली जाती हैं। तो एक ये भी एक रीज़न अगर हम देखें तो ये भी हो सकता है। फिर नैतिकता वह है जो हमें किसी कार्य को करने की या ना करने की आज्ञा देती है। यानी कि भाई चोरी ना करना, ये कहना कि एक तरह से देखा जाए तो ये आज्ञा तो है कि भाई चोरी नहीं करनी है हमें, क्योंकि ये चीज़ें गलत हैं, बाय लॉ भी गलत हैं, बाय एथिकली भी जो चीज़ें हैं ये बेसिकली गलत हैं। तो उस कंडीशन में कहीं ना कहीं हमें एक तरह से एक आदेश, यानी कि अगर बात करें तो आज्ञा भी देता है, जारी एक तरह से दे, देता है कि भाई इसको मत करो, ये चीज़ें गलत हैं। तो कहीं ना कहीं ये भी ये भी बात हमें जो है देखने को मिलती है।
फिर नैतिकता में यह भाव भी समाहित है कि अमुक कार्य अनुचित है, अतः इस उसे नहीं करना चाहिए। जैसे कि हम फॉर एग्जांपल मान लीजिए ट्रेन में आप जा रहे हैं, वहाँ पे आपने मान लीजिए आपको ऐसी मस्ती सूझी और आपने ट्रेन मान लो चैन खींच दी, मस्ती में है बस ऐसी मन किया हाँ खींच दी, तो वो क्या है, वो आप पे फाइन लगेगा, पर आपकी वजह से हज़ारों पैसेंजर जो हैं वो लेट होंगे, पर जिनको मान लो अपने गंतव्य पे जल्दी जाना होगा, जो भी है वो जो भी कारण हो सकते हैं, लेकिन तो ये कार्य गलत थे लेकिन आपने किया, तो उस कंडीशन में ये अनुचित था लेकिन फिर भी आपने किया। तो ऐसे सिचुएशंस में भी अगर हम बात करें तो ये सारे के सारे काम इथिकली चीज़ें जो होती हैं हमें जो है सोचने को मजबूर करती हैं। फिर नैतिकता का आधार, आधार पवित्रता, न्याय और सत्य से होता है कि भाई ठीक है कि न्याय क्या है, किस तरह से सत्य है या नहीं है, उस कंडीशन में भी जो है अगर हम बात करें तो नैतिकता को जो है मतलब कि देखा जाए तो किया जा सकता है। अंतर आत्मा की सही आवाज़ नैतिकता है कि आप, आपको पता है अगर फॉर एग्जांपल आप प्रेशर में कोई काम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपको हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ी अपने फ्रेंड से और उसने बोला भाई ये मान लीजिए ड्रग्स का पैकेट, जैसे आज के समय ड्रग्स बहुत सुर्खियों में है, भाई ये ड्रग्स का पैकेट दो किलोमीटर के बाद किसी को दे दे, आपने लाइफ में रिस्क ले रहे हैं क्योंकि आपको पैसे की ज़रूरत है, आपको पता है ये काम गलत है लेकिन मजबूरी में वो काम हो रहा है, इथिकली वो चीज़ें ठीक नहीं लेकिन हम मजबूरी में भी कर रहे हैं, एक तो ये भी बात। दूसरा आपको पता है यार ये ड्रग्स को इधर से उधर सप्लाई करना ये चीज़ें गलत हैं, तो ये कहीं ना कहीं अगर बात करें अंतरात्मा की आवाज़ है कि नहीं अगर ये मैं पकड़ा गया तो हो सकता है मुझे जेल भी हो जाए, मैं भी लंबा फंसूँ, जैसे कि शाहरुख खान का लड़का लड़का फंसा था, अभी तो फिलहाल उसको बेल मिल गई है। तो ऐसी कंडीशन में कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं अंतरात्मा की भी एक, एक आवाज़ जो है वो नैतिकता के तौर पर जो हमें देखने को मिलती है, राइट। आई होप आपको एक एक पॉइंट्स को मैं क्लियर करते हुए चल रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल क्लैरिटी हो जाए कि नैतिकता का एक मतलब क्या है। देखो नैतिकता की दोस्तों कोई डेफिनेशन नहीं है यूनिवर्सल कि ये एक नैतिकता बहुत बड़ा इसका आयाम है, उस आयाम को हमें इसलिए हमने पॉइंट्स को धीरे धीरे कर करके आपको समझाने की कोशिश करी जा रही है कि नैतिकता का मतलब क्या, इसका अर्थ को हम कैसे किस किस डायमेंशन में हम ले सकते हैं। फिर नैतिकता के मूल्य को सामाजिक स्वीकृति प्रदान होती है, अतः इसका पालन करना प्रत्येक व्यक्ति का पालन कर्तव्य भी बन जाता है। भाई सामाजिक स्वीकृति भी होती है, ये भी एक चीज़ है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने दो शादी कर ली, कानूनी तौर पे भी गलत है, इवन समाज भी आपको एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब अब एक्सेप्ट कैसे नहीं करेगा, अब आपको मारेगा तो पीटेगा नहीं, आपसे बात नहीं करेगा, आपके जो मान लो आपके सोसाइटी में कोई फंक्शंस हो रहे हैं उसमें नहीं बुलाएगा, ये सारी चीज़ें। तो कहीं ना कहीं सामाजिक स्वीकृति का भी होना अगर हम बात करें तो ये भी नैतिकता के मूल्यों के अंदर हमें जो देखने को मिलती है, और जिसमें अतः इसका पालन करना प्रत्येक व्यक्ति का एक पावन कर्तव्य जो है अगर बात करें तो बन जाता है। फिर जैसे चोरी ना करना, बड़ों का सम्मान करना, चुगली ना करना, परिवार का पालन पोषण करना, किसी की हत्या ना करना, अविवाहितों को कोई यौन यौन संबंध स्थापित ना करना, ये सारी चीज़ें। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये कहीं ना कहीं नैतिकता को लेके कहीं ना कहीं ये एग्जाम्पल्स भी जो है हमारी तरफ से जो है बने हुए हैं बिल्कुल।
राइट। फिर नैतिकता अच्छाई और बुराई का बोध कराती है। आपको समझ आ गया? यानी कि देखो सिंपल सी बात है, आपको अगर आप कोई गलत काम करेंगे तो वो कहीं ना कहीं अगर बात करें बुराई को लेके डोनेट होगा, कहीं जो आप अच्छा काम मान लो कोई सही काम करेंगे तो वो कहीं ना कहीं अगर बात करें तो अच्छाई को लेके डोनेट होगा। फिर नैतिकता के नियमों का उल्लंघन करने पर व्यक्ति का अंतःकरण उसे धिक्कारता है कि अगर मान लो कोई अगर आप कोई गलत काम कर लेते तो डेफिनेटली मन में तो टेंशन रहती है ना कि यार ये मैंने गलत किया। अब आप अपने देखिए, आप भले ही आप सोसाइटी को झूठ बोल दें, आप अपने माता पिता को किसी को भी झूठ बोल दें, लेकिन आप अपने मन को कैसे झूठ बोल देंगे? आपकी जो ऑनेस्टी, जो डिग्निटी, जो चीज़ें हैं उसको आप कैसे झूठ बोल देंगे? तो उसी कंडीशन में अगर मैं बात करूं, उसी कंडीशन में ये कहीं ना कहीं धिक्कारता भी है आपके मन को भी। फिर नैतिकता के पीछे सामाजिक शक्ति होती है। नैतिकता व्यक्ति के अंतःकरण द्वारा उचित अनुचित का बेसिकली बोध कराता है। तो कंक्लूजन में अगर हम थोड़ा सा देखें नैतिकता को, तो कहीं ना कहीं सामाजिक शक्ति के तौर पे भी हमें चीज़ें देखते, क्योंकि हमें क्योंकि मनुष्य क्या एक सामाजिक प्राणी है, उसी को मतलब कि देखा जाता है सामाजिक प्राणी के अंदर। साथ में कहीं ना कहीं उचित अनुचित का बोध भी कराता है नैतिकता। तो यही एक नैतिकता का है। यानी कि इन शॉर्ट में अगर मैं बात करूं दोस्तों, अगर हम बात करें नैतिकता क्या है, तो नैतिकता कहीं ना कहीं नैतिकता कहीं ना कहीं एक समाजीकरण का प्रयास है, समाजीकरण का प्रयास है, ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। समाजीकरण साथ में कहीं ना कहीं ये उचित और अनुचित अनुचित में हमें जो है बेसिकली जो है ये बोध कराती है। तो यही यही सारी चीज़ें हैं, राइट। तो उसी कंडीशन में ये हमें ये समझ में आया कि हमें जो भी सारे अच्छे काम करते हैं वो नैतिकता की तरफ लेके जाता है, और जो काम हम गलत करते हैं वो नैतिकता के तरफ मतलब कि वार्निंग हमें देता है नैतिकता करने में कि भाई ये काम मत करो क्योंकि ये ये नैतिक तौर पे चीज़ें जो है बेसिकली ठीक नहीं है। चलिए अब थोड़ा विशेषता की तरफ बढ़ते हैं। देखिए <clears throat> अगर नैतिकता की विशेषताएं देखें तो नैतिक व्यवहार में वह नियम है जो व्यक्ति में उचित अनुचित का भाव जगाते हैं, जैसे कि एज पर मैंने एक्सप्लेन किया पहले। नैतिकता व्यक्ति के अंतःकरण की आवाज़ है, ये सामाजिक व्यवहार का एक उचित प्रतिमान भी होता है। सामाजिक व्यवहार का मतलब ये जैसा आप करते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप अपने पड़ोसियों के साथ में ज़्यादा सहयोग करते हैं, मतलब ज़्यादा चीज़ें करते हैं और लाइक ठीक ठाक रहते हैं, अच्छे से रहते हैं, उनकी हेल्प करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये सामाजिक व्यवहार भी आपको एक उचित प्रतिमान आपके प्रति, लोगों के प्रति, हाँ ये बंदा ठीक है, अच्छा है, नैतिक है, तो उस कंडीशन में जो है लेके आने की कोशिश करता है। फिर नैतिकता के साथ समाज की शक्ति भी जुड़ी होती है। नैतिकता तर्क पर आधारित होता है। एक चीज़ और, ये चीज़ तर्क पर आधारित होती है कि क्या ये एथिकली ठीक था। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> मैं एक, एक ऐसी बात करता हूँ, मान लो एक हमारी संसद ने <clears throat> मान लो हमारी संसद ने बोला कि भाई ड्रिंक एंड ड्राइव अलाउड है, ड्रिंक एंड ड्राइव अलाउड है, यानी कि शराब पीकर गाड़ी चलाना चलाना अलाउड अलाउ कर दिया है, मान लो अलाउ कर दिया है। तो जब ये चीज़ पार्लियामेंट कर दे रही है, संसद हमारी कर दे रही है, लेकिन यहाँ पे तर्क क्या है यार, शराब पी के कर कोई गाड़ी चलाता है, जैसे कि अभी रिसेंटली आपने देखा होगा अक्षरधाम में कुछ छः लोगों को एक गाड़ी ने कुचल दिया ड्रिंक एंड ड्राइव केस में, अगर आप दिल्ली से हैं तो। तो उस कंडीशन में जब शराब पी के गाड़ी चलाना क्या ये सही है एथिकली? तो कहीं ना कहीं अगर पार्लियामेंट अगर पास भी कर दे तो भी न्यायालय इसको तर्क के आधार पर इसको रिजेक्ट करेगा कि नहीं आप गलत हैं, क्योंकि नैतिक तौर पे अगर देखा जाए तो ये चीज़ें सही नहीं है। तो उस नैतिकता को भी ध्यान में रखते हुए जो है अगर बात करें तो ये चीज़ें बिल्कुल सही नहीं होती हैं, तो इसको बिल्कुल जो है किया जाएगा। फिर नैतिकता का संबंध किसी अदृश्य अलौकिक शक्ति से नहीं होता, कि ऐसा नहीं कि कोई आसमान से उठ के कोई अप्सरा आ जाए, कुछ हो जाए तो अलौकिक शक्ति हो जाए, नहीं, उस तरह की चीज़ें जो है यहाँ पे इस तरह से बिल्कुल भी जो है नहीं करी जाएंगी। फिर नैतिकता परिवर्तनशील है, इसके नियम देश काल और परिस्थितियों के अनुसार बदलते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि नैतिकता बिल्कुल फिक्स होती है कि नहीं हाँ ये ही नहीं, इसके नियम काल देश के अनुसार जो है कहीं ना कहीं बदलते रहते हैं, एज पर डिपेंड चीज़ें, मतलब कि जैसे कि जैसे कि हम कोई जब कोई रिकॉर्ड होता है वो ब्रेक होता है, फिर एक नया रिकॉर्ड बनता है तो टूटता है, तो ऐसे ही नैतिकता परिस्थितियों के साथ जो है अगर बात करें वो बदलती रहती है। तो उसी चीज़ को यहाँ पे जो है बेसिकली बताया गया है। फिर नैतिकता का संबंध अगर बात करें समाज से है, समाज जिसे ठीक मानता है वही नैतिक है, जो समाज है जो बेसिकली अगर यहाँ पे देखो, अब यहाँ पर दोस्तों बात करें द्वंद्व का भी प्रयोग होता है, द्वंद्व हम आगे देखेंगे। जस्ट अभी आप ऐसे समझे कि समाज इसे ठीक मानता है, वो अगर बात करें तो वो चीज़ें नैतिक है। नैतिक मूल्य का पालन व्यक्ति स्वेच्छा से करता है, किसी ईश्वरीय शक्ति के भय से नहीं, कि ये नहीं कि आप भगवान को डरा के करवा रहे हैं, नहीं आपको भगवान आपको जन्नत भेजेगा या फिर अल्लाह आपको जन्नत भेजेगा, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, नहीं। यहाँ पे नैतिक मूल्य का पालन जो होता है व्यक्ति स्वेच्छा से करता है, यानी कि एक, एक जो स्वेच्छा जो, जो होती हैं चीज़ें व्यक्ति के अंदर, उसी के थ्रू अगर हम बात करें तो हमें जो है देखने को मिलती हैं। फिर नैतिक व्यक्ति के कर्तव्य चरित्र से जुड़ी होती हैं, साथ में नैतिकता का आधार पवित्र, ईमानदारी और सत्य आदि गुण होते हैं। कभी-कभी धर्म के नियमों का प्रतिपादन करती प्रतीत भी हमें जो है देखने को मिलती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, चाहे कुरान हो, चाहे गीता हो, चाहे गुरमुखी हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे आपके कोई भी मतलब कुछ भी हो, तो उसमें कहीं ना कहीं हमें जो है अच्छे उपदेश ही हमें जो है देखने को मिलते हैं। तो वो भी कहीं ना कहीं हमें नैतिकता की तरफ जो है लेके चलने की जो कोशिश करते हैं। समझ आया? I hope आपको चीज़ें जो होंगी वो चीज़ें समझ आ रही होंगी। एक क्वेश्चन ये भी निकल के आता है दोस्तों कि नैतिकता का संबंध किससे होता है। देखो मैंने यहाँ पे एक मिनट, देखिए मैंने यहाँ पे चीज़ें अगर देखी, नैतिकता का संबंध यहाँ पे मैंने डाला तो यहाँ पे ये चीज़ें निकल के आई कि नैतिकता का संबंध ना किसी जाति से, ना किसी धर्म से, ना ही किसी मजहब से है, क्योंकि नैतिकता प्रकृति का वरदान है, अर्थात धर्म मजहब इंसानों द्वारा बनाए गए नियम है।
क्योंकि देखो आपको मैं एक चीज़ ये भी बताने की कोशिश करता हूँ कि नैतिकता का संबंध जो होता है ना वो बेसिकली ना किसी धर्म से होता है, ना मज़हब से, ना किसी से होता है। क्योंकि यार ये धर्म और ये मज़हब ये सब तो इंसान ने बनाया ना, ये ऊपर वाले गॉड ने तो बनाया नहीं, भगवान ने तो बनाई नहीं, ये कहीं ना कहीं हम लोगों ने आके यहाँ बनाए हैं। हमने जो भी है, चाहे वो हमारा धर्म हो, चाहे मज़हब हो, चाहे जाति हो, चाहे कुछ भी हो, ये तो बनाया तो इंसानों ने है। कम्युनिटी जो बनाई है वो तो इंसानों ने बनाई है ये सारी चीज़ें। तो उसी कंडीशन में नैतिकता में इंसानियत का भाव छुपा होता है और इंसानियत जो होती है हृदय से होती है। यानी कि जो चीज़ें मतलब अब देखिए इंसानियत की कहने मतलब कि आप कितने ठीक हैं किस तरह से, तो वो कहीं ना कहीं अगर बात करें तो इसकी जो अंतरात्मा है वो कहीं ना कहीं हृदय की तरफ ही देखने को मिलती है। तो उसी कंडीशन में हमें पता चलता है कि नैतिकता का संबंध दो, दोस्तों जो होता है वो हृदय से ही हमें जो है देखने को मिलता है। फिर नैतिकता का संबंध हृदय से होता है, इसका परीक्षण जो होता है आप स्वयं कर सकते हैं। आप अपने हृदय से एक सवाल पूछिए कि क्या आप अपने माता पिता बड़ों का सम्मान धर्म या मजहब के कारण करते हैं? नहीं, आपके हृदय से आवाज़ आएगी नहीं। आप अपने माता पिता बड़ों का सम्मान हृदय के कारण करते हैं और यही सम्मान जो है नैतिकता होती है। कि ऐसा नहीं कि आप धर्म और मजहब के कारण आप किसी का सम्मान कर रहे हैं कि हमारा वेदों में लिखा है, हमारे कुरान में लिखा है, हमारे इसमें लिखा है। नहीं, जब तक आप मतलब कहने का मतलब यह है कि जब तक आप अपने किसी चीज़ को हृदय से मतलब कि सम्मान नहीं करते हैं तो उसके कारण फिर चीज़ें जो होंगी वो ऐसी चलती हैं। तो दोस्तों कुल मिला के अगर हम बात करें, आज हमने बेसिक लेक्चर नैतिकता को समझा, उसकी विशेषताओं को समझा अच्छे से कि इसकी विशेषताएं क्या-क्या थी और उसके नैतिकता का अर्थ क्या समझा, हमने इसी लेक्चर में इसको समझा है। नेक्स्ट लेक्चर में थोड़ा सा एडवांस चलेंगे धीरे धीरे। आई होप आपको चीज़ें क्लैरिफाई हो रही होंगी। बस इसी से सपोर्ट बना के रखिए, आप लोगों का विश्वास रहेगा, डेफिनेटली सीरीज हम कंप्लीट करेंगे विद इन टाइम। बस थैंक यू आज की वीडियो के लिए, थैंक यू.